हेलो बच्चों, very good morning all of you. How are you all? This is your ANURADHA MAM. Welcome to the TMIS Home Education Unit 2 Day 10 में आपका स्वागत है। तो बच्चों, सबसे पहले तो हम काम वाले शब्द का दोहराव करते हुए दोहराव कर लेंगे, है ना। तो हमारी जो पाठ्यपुस्तिका की बुक है हम उसको ओपन कर लेंगे, खोल लेंगे, है ना। और काम वाले शब्द देखिए, यहाँ पर ऐसा नाइन, ऐसा नंबर नाइन में काम वाले शब्द दिए गए हैं, है ना। तो सबसे पहले है काम वाले शब्द यानी क्रिया। जिन शब्दों से किसी काम के होने या करने का पता चलता है वे काम वाले शब्द यानी क्रिया कहलाते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे आना, तो ये आ रहा है, तो आना क्या हो गई, इसकी क्रिया हो गई। दूसरी पिक्चर में दिया हुआ है गाना, यानी कि लड़की गाना गा रही है, तो क्या कर रही है, ये गाना गा रही है, तो गाना क्या हो गई, इसकी क्रिया हो गई है। फिर सजाना, तो ये घर को सज-, यहाँ पर ये लड़की घर को सजा रही है, है ना। यहाँ पर जो लड़की बनी हुई है ये घर को सजा रही है, तो सजाना क्या हो गया, यहाँ पर सजाने का काम कर रही है ना, तो सजाना इसका काम हो गया, तो ये क्रिया हो गई। फिर है लटकाना, तो किसी भी चीज को लटकाना या कपड़े टांगना, है ना, कपड़े टांगना या किसी भी चीज को, किस एनी कोई भी चीज हो उसको लटकाना, तो लटकाना क्या होगा, उसको क्रिया हो गई, है ना। बच्चों अभी हम, अभी हमने क्या पढ़ा, क्रिया यानी काम वाले शब्द, यानी कुछ यहाँ पर ये जितनी पिक्चर दी है इसमें सब कुछ ना कुछ कर रहे हैं, क्रिया कर रहे हैं, है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों आप सभी अब अपनी नोटबुक निकालेंगे और नोटबुक में कुछ वाक्य बनाएँगे, ओके। तो बच्चों मैंने यहाँ पर कल वाक्य बनाए थे, मैं वहीं पर उसके नीचे ही बनाती हूँ। आपको सेकंड पेज में वाक्य बनाने हैं। तो मेरा नाम, पहला वाक्य है मेरा, सॉरी हमारा तो कितना बड़ा बन गया है ना, इरेज करेंगे, अच्छे से लिखेंगे उसको हम। मेरा नाम राम है। मेरा नाम राम है। फिर दूसरा वाक्य है, मेरे दोस्त का नाम राजा है। मेरे दोस्त का नाम राजा है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा है, हम दोनों हम दोनों साथ साथ हम दोनों साथ साथ पाठशाला जाते हैं। हम दोनों साथ साथ पाठशाला जाते हैं। फिर है, चौथा है, हम दोनों हम दोनों साथ साथ, हम दोनों साथ साथ खेलने जाते हैं। हम दोनों साथ साथ खेलने जाते हैं। फिर पांचवा है, हम दोनों हम दोनों मिल जुल कर, हम दोनों मिलजुल कर खाना खाते हैं। हम दोनों मिलजुल कर खाना खाते हैं, है ना? तो बच्चों, जैसे यहाँ पर लिखा है,
मामा क्या हुआ माँ?
तो बच्चों इस तरह से हमने वाक्य लिखे हैं ना, मेरा नाम राम है, मेरे दोस्त का नाम राजा है, हम दोनों साथ साथ पढ़ जा पाठशाला जाते हैं। देखो मैम ने यहाँ पे पाठ बस लिख दिया, पाठशाला तो लिखा ही नहीं है ना, तो हम इसको सही कर लेंगे। साथ साथ पाठशाला, साथ साथ पाठशाला जाते हैं, है ना। हम दोनों साथ साथ पाठशाला जाते हैं, हम दोनों साथ साथ खेलने जाते हैं, हम दोनों मिलजुल कर खाना खाते हैं। तो बच्चों, एक दिन हमने और इस वाक्यों को लिखा था, आज हम वापस इन वाक्यों को लिखेंगे ताकि हमें वाक्य लिखना आ जाए, है ना।
बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों, अब हम अपनी पाठ्य पुस्तिका देख लेते हैं। तो हमारी पाठ्य पुस्तिका में हम सबसे पहले खोलेंगे ऐसा number two, page number twenty three. Okay तो जो हमारी ऐसा नंबर टू है ट्वेंटी थ्री, उस पर हमें क्या करना है? तो साथ साथ कहानी में जो वाक्य दिए गए हैं तो हमें इनमें काम वाले, जो काम वाले शब्द हैं, उनमें हमें गोला लगाना है, ओके? तो हमें इनमें काम वाले शब्दों में इसमें गोला लगा लेना है। तो राजा, राधा और माधव मित्र हैं, इसमें तो काम नहीं कर रहे हैं। वे साथ साथ पाठशाला जाते हैं, वे साथ साथ पाठशाला जाते हैं। तो यहाँ पे इनका काम क्या हो गया? जाना, है ना? पाठशाला जाना। तो हम पाठशाला जाने जाने में सर्कल कर लेंगे। पाठशाला तो वैसे स्थान है तो फिर सिर्फ़ हम जाते में करेंगे सर्कल, है ना? क्योंकि पाठशाला एक स्थान का नाम है। तो जाना उनकी क्रिया हो गई, यानी जाते हैं। फिर है, वे साथ साथ, वे साथ साथ पढ़ते हैं। तो यहाँ पर उनकी क्रिया हो गई पढ़ना। वे साथ साथ पढ़ते हैं तो यहाँ पर उनकी क्रिया क्या हो गई? पढ़ना। अब हम आगे बढ़ते हैं। वे साथ साथ खाना खाते हैं। वे साथ साथ खाना खाते हैं। तो खाना खाना क्या हो गई इनकी? क्रिया हो गई है है ना? या सिर्फ़ खाना। तो हम खाते बस में भी सर्कल करेंगे, है ना? खाते। तो वे साथ साथ खाना खाते हैं। तो खाना क्या हो गई उनकी? खाते में उनकी क्रिया हो गई, है ना? अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं अपना एस आर नंबर एट। तो एस आर नंबर एट में अब हम नाम वाले शब्दों पे गोले लगाएँगे। ओके बेटा? नाम वाले शब्द। तो नाम वाले शब्द कौन कौन से हैं? नाम वाले शब्द है बया। तो हम बया में सर्कल करेंगे। फिर है तिनका लाकर घर बनाना, मन लगाकर उसे सजाना। तो नाम वाले शब्द कौन है? बया, राम और रमा, है ना? बया, राम और रमा। तो हम इन तीनों चारों में सर्कल कर लेंगे, है ना?
तो नाम वाले शब्द यानी किसी का नाम, है ना? तो हमने उस पर सर्कल कर लिया है, यानी गोला लगा दिया है। अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर। अब हम देखते हैं अपना एस आर नंबर नाइन। तो एस आर नंबर नाइन में क्या करना है बच्चों? सबसे पहले हम ये सब पढ़ लेते हैं ना। आओ समझे मुख्य विचार। कहानी या कविता का मुख्य विचार कहानी या कविता में दिया गया संदेश होता है। तो चरण वन, मुख्य विचार कैसे पाएँ? सबसे पहले शीर्षक को पढ़िए। तो हमारी कहानी है जो कविता है, उसका शीर्षक क्या है? बया रानी। हमारी कविता का शीर्षक क्या है? बया रानी। चरण दो, कहानी या कविता में दिए गए चित्रों को देखिए। कहानी या कविता में दिए गए चित्रों को देखिए और अनुमान लगाइए कि वे चित्र आपको क्या बता रहे हैं। तो चित्र में हम देख सकते हैं कि राम और रमा बया की देखभाल कर रहे हैं ना, उसे खाना पानी दे रहे हैं। फिर कहानी या कविता में दिए गए प्रमुख शब्दों को खोजिए। जो प्रमुख शब्द मित्र, साथ, बया, है ना। मुख्य विचार। इस कविता का मुख्य विचार पक्षियों के साथ दोस्ती करना और उनकी देखभाल करना है। जो इस कविता का विचार है वो क्या है, मुख्य विचार क्या है? इस कविता का मुख्य विचार है पक्षियों के साथ दोस्ती करना और उनकी देखभाल करना। फिर नीचे देखो, यहाँ पर दिया गया है, आओ समझें, काम वाले शब्द यानी क्रिया। जिन शब्दों से किसी काम के होने या करने का पता चलता है वे काम वाले शब्द क्रिया कहलाते हैं। तो यहाँ पर ये लड़का आ रहा है तो आना इसकी क्रिया है। फिर है गाना, तो गाना इस लड़की की क्रिया है क्योंकि ये गाना गा रही है। सजाना, इस लड़की की क्रिया क्या है? सजाना, क्योंकि ये घर को सजा रही है। फिर है लटकाना, लटकाना, है ना, लटकाना। तो बच्चों लटकाना क्या हो गई यहाँ पर? क्रिया हो गई। तो बच्चों अभी हमने क्या क्या पढ़ा? हमने ऐसा नंबर टू पढ़ा, ऐसा नंबर एट पढ़ा, ऐसा नंबर नाइन देखा। अब हम आते हैं अपनी वर्कशीट की ओर, यानी कि अपनी कार्य पुस्तिका की ओर। तो हम अपनी वर्कशीट नंबर नाइन ओपन कर लेंगे। सॉरी, वर्कशीट नंबर नाइन, प्रश्न नंबर दो।
तो यहाँ पर प्रश्न नंबर दो क्या दिया हुआ है? उचित, पहले तो आपको ये ये आपने पूरा कर लिया होगा I hope so. प्रश्न नंबर एक, वाक्यों में आए काम वाले शब्दों यानी क्रिया पर गोला लगाइए। तो यहाँ पर आप सबने गोला लगा लिया होगा, तब भी आप एक बार चेक कर लो। ये पाँच हमने पहले कर लिए थे, अब आगे के देख लेते हैं। हम साथ में खाना खाते हैं, तो खाते हैं क्या हो गई? क्रिया हो गई। कोयल कूक रही है, तो कोयल का काम क्या है यहाँ पर? कोयल क्या कर रही है? कूक रही है, तो हम कूक रही है में सर्कल कर देंगे। चिड़िया उड़ रही है, तो चिड़िया क्या कर रही है यहाँ पे, क्या काम कर रही है? उड़ रही है, तो हम उड़ रही है में सर्कल कर लेंगे। फिर है वह जूस पीता है, वह जूस पीता है, तो काम क्या कर रहा है यहाँ पर? वो पी रहा है, है ना, तो पीता है में सर्कल करेंगे। फिर है रवि पढ़ता है, तो रवि क्या कर रहा है यहाँ पर, कौन सा काम कर रहा है? पढ़ रहा है, तो हम पढ़ता है में सर्कल कर लेंगे। इस तरह से हम अपनी वर्कशीट नाइन का प्रश्न नंबर एक कंप्लीट कर लेंगे। फिर हम आते हैं अपने वर्कशीट नंबर नाइन के प्रश्न नंबर दो में। तो यहाँ पर क्या लिखा हम देख लेते हैं पहले, नाम वाले संज्ञा और काम वाले क्रिया शब्द। उचित नाम वाले काम वाले, उचित नाम वाले काम वाले शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। सुहानी बगीचे में चुन रही है, तो क्या चुन रही है, फूल या झूला? तो बच्चों क्या कर रही है इसमें, जो सुहानी है वो बगीचे में क्या कर रही है, किसको पता है, कौन बताएगा? यस, सुहानी बगीचे में फूल चुन रही है, तो यहाँ पर हम फूल लिख लेंगे। तो बच्चों एक मैंने जिस तरह से करके बताया है उस तरह से आपको आगे के आपके जो सारे होमवर्क है, इसका जो प्रश्न नंबर दो है वो आपका होमवर्क रहेगा। ओके, चलो बच्चों अभी आपको इसमें जो भी समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पेरेंट्स ऐप के डाउट कॉर्नर पे पूछ सकते हैं। Thank you, जय हिंद, have a good day.